Hello friends, welcome back to my channel. चलिए आज बनाते हैं shing pak. ये मूंगफली के दाने से बनता है। मूंगफली के दाने से बनी हुई ये मिठाई एकदम बनाने में इजी है और इसका टेस्ट भी लाजवाब होता है। मुंह में घुल जाने वाली और हेल्दी मिठाई है ये। हेल्दी कैसे है? तो इसमें होता है मूंगफली दाना, जो हमारे शरीर को बहुत सारे फ़ायदे देता है। मूंगफली दाना cancer, diabetes, blood pressure, arrhythmia जैसी बीमारियों को तो ठीक करता ही, इसके अलावा हमारी हेयर और स्किन को भी अच्छा रखता है। बच्चों के लिए भी फ़ायदेमंद है। ओवरऑल हमारी हेल्थ के लिए मूंगफली दाना बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए मूंगफली की ये रेसिपी जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक किलोग्राम मूंगफली दाना। अभी हमें क्या करना है, इस मूंगफली दाने को सेकना है। तब तक सेकना है जब तक कि इसकी जो ऊपर की परत होती है ब्राउन कलर की, वो निकल जाए। हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही सेकना होगा, तभी ये सभी दाने अच्छे से सेक पाएंगे और इसके जो परत होती है वो अच्छे से निकल पाएगी। ऐसा करने से ही हमारी मिठाई टेस्टी बनेगी। ये मिठाई एक बार आप बना लेंगे, इसके आगे काजू कतली भी फेल है। मूंगफली दाने को मैंने पाँच मिनट तक रोस्ट किया है, सेका है। तो उसके बाद हम देख सकते हैं कि उसकी उपली परत जो होती है पतली वाली, वो अच्छे से निकल पा रही है। तो बस इसके बाद हमें एक आध मिनट तक और हमें इसको चलाते रहना है ताकि जो कोई भी दाना बच जाए वो भी अच्छे से भुन जाए। एक किलो मैंने मूंगफली दाना लिया है, तो इसके लिए मैंने चार बार थोड़ा-थोड़ा करके दाने को सेका है। अब हम एक प्लेट में इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं और पंखे के नीचे रख देते हैं, तो ये जल्दी से ठंडा हो जाए। उसके बाद इसकी परत निकालने में हमें आसानी होगी। तो इसके लिए सब दाना सेक जाने के बाद दोनों थाली में मैंने इसको डिवाइड करके रख दिया है ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए जल्दी से और आगे की प्रोसेस शुरू कर सके। बीस से पच्चीस मिनट के बाद जब मूंगफली दाना ठंडा हो जाए, उसके बाद इस तरह से मसल मसल कर आपको जैसे भी तरीके से अच्छा लगे उस तरह से मसले और इसकी जो परत है हम इसको अलग कर लेते हैं। बस यही एक मेहनत का काम है, बाकी मिठाई बनाना बहुत ही सिंपल और आसान है।
अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें और रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ऐसे ही और मिठाइयाँ और चटपटी रेसिपी देखने के लिए चैनल को विज़िट करें और हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने जितना निकल पा रहा है उतना इसको मसल कर परत हटा ली है और ये तरीका मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है मूंगफली के छिलके को हटाने का। ज़्यादातर दाने में से ये परत हट जाएगी। अगर कोई कोई दाना छूट जाता है तो कोई बात नहीं, इससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो मैंने इस तरह से सभी दानों को रेडी कर लिया है। अब हम इसको एक मिक्सी जार में डालेंगे और इसका पाउडर बना लेंगे। मिक्सर को हमें पल्स मोड में चलाना है। चालू बंद चालू बंद करते रहिएगा, तभी हमारे जो दाने का पाउडर है वो बिना तेल निकले ऐसा पाउडर आपको मिल जाएगा। फिर से मैं ये जो चमने चूरा बनाया है मूंगफली दाना का, उसको मैं एक पतीले में निकाल रही हूँ नाप करने के लिए। जितना मूंगफली दाना का चूरा है उतनी ही हमें चीनी लेनी है और इसको हम पतीले में डालेंगे या फिर कढ़ाई में आप जिसमें बनाना चाहते हो उसमें डालिए और इसमें सिर्फ चीनी भीग सके उतना ही हमें पानी डालना है। परफेक्ट नाप के साथ आप ये मिठाई बनाएंगे तो बिल्कुल अच्छी बनेगी, बिल्कुल भी नहीं बिगड़ेगी और बनाने में भी बहुत ही आसानी होगी। जब तक चीनी पिघल जाएगी पूरी तरीके से तब तक आप इसे इस तरह से चलाते रहिए। जब तक इस तरह से बबल होना स्टार्ट हो जाए तब तक इसे चलाते रहना है, फिर नहीं चलाएंगे तो चलेगा, आप इस तरह से छोड़ सकते हैं। लेकिन बीच-बीच में हम चेक करते रहेंगे। हमें चाहिए होगी एक तार की चाशनी। तो ये देखिए अब मेरे इसमें एक तार बन रहा है, एक तार की चाशनी रेडी हो गई है। ये देखिए अब हमें चीनी को और नहीं पकाना है। अब हम क्या करेंगे, हमें जो मूंगफली दाना का चूरा बनाया था वो इसमें ऐड कर देंगे। और साथ में इसमें ऐड करेंगे नारियल का बुरादा। जितना मूंगफली दाना का पाउडर था उससे आधा हमें नारियल का बुरादा चाहिए होगा। अगर आप कम डालना चाहते हैं या फिर नहीं डालना चाहते हैं तो, तो फिर आप इसकी जगह पर मूंगफली दाना का पाउडर की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए।
लेकिन नारियल का बुरादा डालने से ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आप सिर्फ मूंगफली दाने से बनाएंगे तो उसके फ्लेवर में और नारियल का बुरादा डाली हुई मिठाई के फ्लेवर में बहुत ही फ़र्क पड़ेगा। लेकिन नहीं है, आप सिर्फ मूंगफली दाने से बनाने चाहते हैं तो भी ठीक है, आप इस तरह से भी बना सकते हैं। अभी हमें इस मिक्सचर को दो से तीन मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है। अभी आपको ये मिक्सचर बहुत ही पतला लग रहा होगा, लेकिन ठंडा होने के बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा। सिर्फ चाशनी लेने में ही हमें ध्यान रखना है, एक तार की चाशनी बननी चाहिए। जब तक मिक्सचर ठंडा होता है तब तक हम प्लेट को ग्रीस करके रेडी रखते हैं। तो मैंने दो प्लेट को इस तरह से तैयार करके रख दिया है। अब ये मिक्सर भी अभी ठंडा हो गया है, पहले से ज़्यादा थोड़ा गाढ़ा लग रहा है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा गाढ़ा हो जाएगा। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। इसके पीसेस को हम थोड़ा मोटा ही रखेंगे, ज़्यादा पतला ये नहीं हो पाएगा वरना ये बिखर जाएगा। तो इस तरह से आप एक थाली में पूरा भरकर डाल दीजिए, तभी ये अच्छे से इसके पीसेस निकल आएंगे। मिठाई अच्छे से सेट हो जाए उसके बाद इसमें इस तरह से कट लगाकर पीसेस कर लीजिए। ये देखिए लग रही है ना काजू कतली जैसी ये हेल्दी मिठाई। बनाने में एकदम आसान और खाने में भी टेस्टी, मुंह में घुल जाने वाली हमारी मिठाई रेडी हो चुकी है। इसके कई सारे नाम अलग-अलग जगह पर बोले जाते हैं। shing pak भी बोलते हैं, moongfali pak भी बोलते हैं, गुलाब पाक बोलते हैं। आपके यहाँ इसको क्या कहते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है ये मिठाई। अगर आपने इससे पहले नारियल के बुरादे से ये मिठाई नहीं बनाई है तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं इसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।